Hello everyone, welcome to KV Teachers Guild. So बच्चों, अभी हम स्टार्ट करेंगे सेवेंथ Class-7 Civics का चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है मार्केट्स Around Us. अभी हमारी डेली लाइफ में जितनी भी यूजफुल चीज़ें हैं सभी हमें मार्केट से मिलती है। जैसे कि कुछ पिक्चर्स आपको गिवन है चैप्टर के स्टार्टिंग में, चाहे वो सीडीज हो, शॉर्पनर, वास, किचन का कोई सामान हो, बनाना, स्लीपर्स, स्क्रू ड्राइवर, पॉट, माला, पंचिंग मशीन, माउस, चेयर, डायमंड्स नहीं, मैट है। Okay, so we go to the market to buy many things. बहुत सारी चीज़ें खरीदने के लिए हम मार्केट जाते हैं, जैसे कि vegetables, soap, toothpaste, masala, bread, rice, dal, clothes, notebooks, biscuits etcetera. If we make a list of the goods that we purchase, जो चीज़ें हम खरीदते हैं अगर उनकी एक लिस्ट हम बनाएं, it would be really long, तो बहुत ही लंबी लिस्ट बनेगी। There are many kinds of markets that we may visit for our everyday needs. अपनी हर रोज़ की नीड्स को फुलफिल करने के लिए अलग-अलग तरीकों की मार्केट्स में हम जाते हैं। अभी वो कोई शॉप, दुकान हो सकती है, किसी हॉकर का स्टॉल हो सकता है जो आपके नेबरहुड में हो, कोई वीकली मार्केट हो सकती है, कोई लार्ज शॉपिंग कॉम्प्लेक्स हो सकता है, इवन कोई मॉल भी हो सकता है। इस चैप्टर में हम देखेंगे इन मार्केट्स के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे गुड्स यहाँ तक पहुँचती है, यहाँ पर बेची जाती है और किस तरीके से वो बायर्स तक पहुँचती है। उसके बाद ये बायर्स कौन है, सेलर्स कौन है और किस तरीके की प्रॉब्लम्स ये दोनों फेस करते हैं। ये फिर से कुछ पिक्चर्स आपको गिवन है, ये डिफरेंट मार्केट के पिक्चर्स गिवन है। ओके, सबसे पहले दिया है वीकली मार्केट के बारे में। A weekly market is so called because it is held on a specific day of the week. इसका नाम वीकली मार्केट इसलिए रखा गया है क्योंकि ये वीक के किसी स्पेसिफिक दिन पर ही लगती है। Weekly markets do not have permanent shops. यहाँ पर जो लोग अपनी दुकानें लगाते हैं उनकी वो कोई परमानेंट शॉप्स नहीं है। Trader set up shops for the day. जिस दिन मार्केट लगनी है उस दिन वो अपनी शॉप को वहाँ पर सेटअप करेंगे, उसके बाद उनको बंद कर देंगे शाम तक। उसके बाद नेक्स्ट डे वो किसी दूसरी जगह पर जाएंगे, वहाँ पर दुकान लगाएंगे। There are thousands of such markets in India. हमारे देश में ऐसी हज़ारों मार्केट है। People come here for their everyday requirements, और अपनी हर दिन के रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए लोग यहाँ पर आते हैं। Many things in weekly markets are available at cheaper rates. चीज़ें यहाँ पर सस्ती मिलती है। अभी ऐसा क्यों है? When shops are in permanent buildings they incur a lot of expenditure. क्योंकि जब आपको बिल्डिंग में दुकान आप लगाते हैं बहुत सारे खर्च आपके होते हैं, आपको रेंट पे करना है, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस देने हैं, गवर्नमेंट भी कुछ फीस लेगी, उसके बाद जो आपके यहाँ पर वर्कर्स हैं उनको भी आपको वेजेस देनी होगी। ये सभी खर्च जो वीकली मार्केट में सेलर्स आते हैं उनके नहीं है। वीकली मार्केट में these shop owners store the things they sell at home. जो चीज़ें वो वहाँ पर बेचते हैं उसको वो घर पर ही स्टोर करके रखते हैं। Most of them are help by the family members. ज़्यादातर के फैमिली मेम्बर्स उनकी हेल्प करते हैं, तो कोई भी खर्च इनका नहीं होता वर्कर्स को हायर करने में।
Weekly markets also have a large number of shops selling the same goods. तो वीकली मार्केट में एक ही तरह की चीज़ बहुत सारे सेलर्स बेच रहे होते हैं, जिसका मतलब ये है कि उनके बीच में कंपटीशन है। अगर कोई ट्रेडर, अगर कोई बेचने वाला ज़्यादा चार्ज करता है प्राइस, हाई प्राइस पर चीज़ें बेच रहा है, तो ऑब्वियसली बायर उसके पास नहीं जाएगा। People would move to another shop, दूसरी जगह वो चले जाएंगे जहाँ पर चीज़ें उनको सस्ती मिलेगी, मोर चीपली, या फिर जहाँ पर यहाँ पर बायर्स बार्गेन भी करते हैं और प्राइस को, प्राइस डाउन भी करवाते हैं। One of the advantages of weekly markets is that most of the things you need are available at one place. एक और जो इसका फ़ायदा है वो ये है बायर्स को कि सभी चीज़ें जिनकी उन्हें ज़रूरत है मोस्टली एक ही जगह पर उनको मिल जाती है। चाहे आपको वेजिटेबल्स चाहिए, ग्रोसरीज की ज़रूरत है, क्लोथ्स चाहिए, क्लोथ आइटम चाहिए या फिर यूटेंसिल्स, सभी चीज़ें वीकली मार्केट में मिलती है। All of them can be found here. You do not have to go to different areas to buy different things. अलग अलग जगहों पर आपको नहीं जाना है अलग अलग चीज़ें खरीदने के लिए। People also prefer to go to a market where they have a choice and variety of goods. यहाँ पर लोग इसलिए भी जाते हैं क्योंकि गुड्स में वैरायटी होती है और उनके पास चॉइस भी होती है। एक छोटी सी स्टोरी आपको बताई गई है समीर की, जो कि सेलर है क्लोथ्स का। समीर एक स्मॉल ट्रेडर है जो वीकली मार्केट में चीज़ें सेल करता है। वो क्लोथ्स को खरीदता है लार्ज ट्रेडर्स से, शहर से, उसके बाद उनको छः अलग अलग मार्केट्स में बेचता है पूरे हफ्ते। वो और जो दूसरे क्लोथ सेलर्स हैं सभी ग्रुप में चलते हैं। वो एक छोटी सी वैन को हायर कर लेते हैं इसके लिए। उनके जो कस्टमर्स हैं वो ज़्यादा गांव से हैं, ज़्यादातर जो मार्केट प्लेस के पास में गांव है। और जो फेस्टिवल टाइम्स होते हैं जैसे कि दीपावली या फिर पोंगल, उस टाइम पर उसका अच्छा बिजनेस होता है। सो ये हमने सबसे पहले वीकली मार्केट के बारे में रीड किया। वीक में ये एक दिन लगती है। यहाँ पर सेलर्स की कोई परमानेंट शॉप्स नहीं होती, कोई एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर उनका नहीं होता है रेंट का, इलेक्ट्रिसिटी का, या फिर गवर्नमेंट को फीस उनको नहीं देनी है। वर्कर्स वो लोग नहीं रखते हैं, जनरली जो फैमिली मेम्बर्स हैं वही उनकी हेल्प करते हैं। बहुत सारी एक ही तरीके की शॉप्स यहाँ पर होती है, तो परफेक्ट कॉम्पिटिशन होता है सेलर्स के बीच में। चीज़ें यहाँ पर चीपर भी मिलती है और एक ही जगह पर सभी चीज़ें जनरली बायर्स को मिल जाती है। नेक्स्ट है शॉप्स इन द नेबरहुड. आपके आसपास में जो दुकानें हैं अभी उनके बारे में रीड करते हैं। You have seen that the weekly markets offer a variety of goods. हमने देखा वीकली मार्केट में बहुत सारी वैरायटी की गुड्स मिलती है, जबकि we also buy things from other kinds of market. ऐसा नहीं कि सभी चीज़ें हम वीकली मार्केट से खरीदते हैं, दूसरी मार्केट से भी हम चीज़ें लेते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आप वीक में एक बार नहीं खरीद सकते, जैसे कि मान लीजिए मिल्क है या फिर वेजिटेबल्स हैं, खराब हो जाएगी एक हफ्ते तक अगर आप उनको रखने की कोशिश करेंगे। There are many shops that sell goods and services in our neighbourhood. बहुत सारी ऐसी दुकानें होती है आपके आसपास जो अलग अलग तरीकों की चीज़ें बेचती है। We may buy milk from the dairy, dairy से आप मिल्क खरीदते हैं, ग्रोसरीज लेते हैं डिपार्टमेंटल स्टोर से, स्टेशनरी, कोई खाने की चीज़ें, ईटेबल्स, मेडिसिन लेते हैं फ्रॉम अदर।
Shops, many of them are permanent shops. ज़्यादातर दुकानें इनमें से परमानेंट होती है, जबकि कुछ लोग रोड साइड पर अपने स्टॉल्स भी लगाते हैं, जैसे कि वेजिटेबल हॉकर्स हैं, फ्रूट वेंडर्स हैं, कोई मैकेनिक है, etcetera. Shops in the neighbourhood are useful in many ways. ये दुकानें बहुत तरीके से हमारे लिए यूजफुल है। सबसे पहले तो ये हमारे घर के पास में है, हम कभी भी किसी भी दिन वीक के यहाँ पर जा सकते हैं और अक्सर बायर्स और सेलर्स एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं क्योंकि आपके आसपास ही होती है। तो यहाँ पर चीज़ें वो आपको क्रेडिट पर भी दे देते हैं, उधार पर भी दे देते हैं। क्रेडिट का मतलब ये है कि आपने अभी चीज़ खरीद ली है, परचेज अभी की है, बाद में आप पे करेंगे। जैसा कि हम सुजाता के केस में देखेंगे, फॉर एग्जाम्पल, ये आपको एक, एक और स्टोरी यहाँ पर दी है। Sujata and Kavita were sent to buy groceries from their neighbourhood shop. Sujata और कविता को घर से उनकी मदर ने हो सकता है ग्रोसरीज खरीदने के लिए भेजा है, भेजा है पास की दुकान में। ये वो शॉप है जहाँ पर वो लोग अक्सर जाते हैं। आज ये थोड़ी सी क्राउडेड है, भीड़ है इसमें। शॉप का जो ओनर है वो शॉप को खुद ही मैनेज करता है, उसके दो हेल्पर्स भी हैं। तो when they manage to get into the shop, जब किसी तरीके से वो अंदर गई शॉप के, सुजाता ने लिस्ट दे दी जो शॉप की ओनर थी उनको। She in turn began asking her helpers, उसके बाद उसने अपने हेल्पर्स से कहना शुरू किया कि ये जो चीज़ें हैं इसको वे करिए, पैक कर दीजिए आइटम्स को। और इसी बीच में सुजाता इधर उधर देखने लगी। लेफ्ट, टॉप लेफ्ट शेल्फ में उसने देखा कि बहुत सारे ब्रांड्स के डिटर्जेंट केक्स रखे हैं, दूसरी में टूथपेस्ट रखे हैं, टेलकम पाउडर है, shampoo, hair oil. The different brands and different colour looked so attractive. अलग अलग ब्रांड्स थे, कलरफुल थे, बहुत ही अट्रैक्टिव उसको लग रहे थे। और वहाँ पर फ्लोर पर कुछ सैक्स, कुछ बोरियाँ पड़ी हुई थी। It took almost twenty minutes to weigh and pack all groceries. सभी चीज़ों को पैक करने में, वे करने में लगभग बीस मिनट लग गए। उसके बाद सुजाता ने उसको, उनको अपनी नोटबुक दिखाई। The women noted the amount of rupees three thousand in the notebook. उसने उसमें नोट कर दिया कि तीन हज़ार रुपये का सामान हो गया है और उसको सुजाता को वापस दे दी। She also noted the amount in her big register. जो ओनर थी उनका खुद का भी एक रजिस्टर था, उसमें भी उन्होंने नोट किया, मतलब ये सामान क्रेडिट पर लिया गया, अभी उन्होंने पैसे नहीं दिए हैं। Then Sujata took the heavy bags out of the shop, वो लेकर उसको शॉप के बाहर आ गई। उसकी फैमिली पे कर देगी इन आइटम्स के लिए first week of next month, next month के पहले हफ्ते में। You might have noticed that there are different kinds of sellers even in the neighborhood markets. Neighborhood markets में भी अलग-अलग तरीके के सेलर्स होते हैं। कुछ की परमानेंट शॉप्स होती है, कुछ सेल करते हैं गुड्स को रोड साइड पर। ओके, तो ये सेकेंड टाइप के शॉप के बारे में हमने रीड किया जो आपके नेबरहुड में परमानेंट शॉप्स हैं। ये परमानेंट दुकानें भी हो सकती है या फिर जो रोड साइड पर वेंडर्स होते हैं, सेलर्स होते हैं, जो सब्जियां बेचते हैं, फ्रूट्स बेचते हैं, ये हमारे लिए यूजफुल है क्योंकि आप किसी भी दिन यहाँ पर जा सकते हैं, क्योंकि आसपास में ही है, आप भी वहीं पर रहते हैं, दुकान भी वहीं पर है, तो अच्छे रिलेशन होते हैं, यहाँ से चीज़ें आपको क्रेडिट पर भी मिल जाती हैं।
Okay, next is shopping complexes and malls. So far we have seen two kinds of market places. अभी तक हमने दो तरीके के मार्केट प्लेसेस देखे हैं, वीकली मार्केट्स और मार्केट्स इन आवर नेबरहुड. अभी एक और टाइप का मार्केट है जो कि जनरली अर्बन एरियाज में मिलता है, शहरों में मिलता है, जिसमें एक ही जगह पर बहुत सारी शॉप्स होती हैं, जिनको हम बोलते हैं shopping complexes. These days in many urban areas, आजकल बहुत सारे अर्बन एरियाज में you have, you also have multi storied air condition buildings. आपको दिखाई देगी एसी की बिल्डिंग है, बहुत सारी उसमें स्टोरीज हैं, बहुमंजिला इमारत है with shops in different floors, अलग-अलग फ्लोर्स पर बहुत सारी शॉप्स हैं जिनको हम बोलते हैं मॉल्स। अर्बन मार्केट्स में you get both branded and non branded goods. आपको ब्रांडेड चीज़ें भी मिल जाएगी, नॉन ब्रांडेड भी मिल जाएगी। इसके बारे में हम एडवर्टाइजमेंट वाले चैप्टर में रीड करेंगे कि ब्रांडेड गुड्स जो हैं वो एक्सपेंसिव होती है, महँगी होती है, क्योंकि उनको एडवर्टीजमेंट के थ्रू प्रमोट किया जाता है और वो क्लेम करती है कि वो अच्छी क्वालिटी की बनी हुई है। The companies producing these products sell them through shops in large urban markets. जो कंपनीज इनको बनाती है, जो ब्रांड्स हैं, वो इनको लार्ज अर्बन मार्केट्स में बेचते हैं। कई बार स्पेशल शोरूम्स होते हैं इनके। अगर कंपेयर करें हम इनको नॉन ब्रांडेड गुड्स से तो बहुत ही कम लोग इनको अफोर्ड कर पाते हैं क्योंकि महँगी होती है। अभी एक और स्टोरी यहाँ पर आपको गिवन है। Anzal mall is a 5 floor shopping complex. Kavita, अच्छा कविता और सुजाता की स्टोरी है, तो उनके पास में एक मॉल है जो 5 फ्लोर्स हैं, जिसमें वो दोनों वहाँ पर गई है, इंजॉय कर रही है, लिफ्ट से ऊपर नीचे आ जा रही है। It seems as if it was made of glass. ऐसा लगता है कि वो मॉल ग्लास का बना है। They were able to see outside as they went up. जब वो ऊपर जाती है तो वो बाहर भी देख सकती है मॉल के। बहुत ही फैसिनेटिंग उनको वो लग रहा है क्योंकि बहुत सारी शॉप्स उनको वहाँ पर दिखाई दे रही है, आइसक्रीम, बर्गर, पिज़्ज़ा और बहुत फूड आइटम्स भी है। दूसरे shops full of home appliances, footwear, leather items as well as book shops. While wandering about, जब वो ऐसे इधर उधर घूम रही थी थर्ड फ्लोर पर, वो एक शॉप में एंटर हुई जहाँ पर ब्रांडेड रेडीमेड क्लोथ्स बिक रहे थे। The security guard looked at them as if he wanted to stop them, but he did not say anything. Security guard जैसे उनको रोकना चाहता हो, बट उसने कुछ कहा नहीं। They looked at the at some dresses, कुछ ड्रेसेस उन्होंने वहाँ पर देखी। Then they looked at price tag, फिर प्राइस टैग को देखा। None of them was less than 3000, कोई भी ड्रेस उनमें से 3000 से कम की नहीं थी। लगभग 5 टाइम्स, 5 गुना ज़्यादा जितने की वो मार्केट, जो वीकली मार्केट है उनमें बिकती है। सुजाता ने चुपके से कहा कविता को, I take you to another shop, मैं तुम्हें दूसरी शॉप में ले जाऊँगी जहाँ पर अच्छी क्वालिटी के रेडीमेड क्लोथ्स मिलते हैं और बहुत ही रीजनेबल प्राइसेस पर मिलते हैं। ओके, तो तीसरा हमने देखा शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस को, जो कि मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स में होते हैं, एक ही जगह पर बहुत टाइप की शॉप्स हमें मिल जाती है। अभी क्योंकि एयर कंडीशन है पूरा ही, वहाँ पर एसी, अ, सॉरी इलेक्ट्रिसिटी का भी बहुत खर्च है, दुकानें आपने रेंट पर भी ली है, रेंट भी पे करना है, बहुत सारे वर्कर्स भी होंगे जो उसमें काम कर रहे होंगे, तो कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, इसलिए आइटम्स बहुत ज़्यादा महँगे होते हैं। ऊपर से ब्रांडेड चीज़ें बिकती हैं जिनके एडवर्टीजमेंट्स पर पहले ही कंपनी बहुत खर्च कर चुकी है।
Okay, next now chain of markets. तो तीन टाइप की शॉप्स हमने देखी, वीकली मार्केट, शॉप्स जो आपके नेबरहुड में है, and shopping complexes and malls. अभी हम देखते हैं मार्केट की चेन कैसे है, किस तरीके से जो आइटम कहीं पर प्रोड्यूस हुए हैं, बने हैं, वो बायर्स तक पहुंचते हैं। In the previous sections you have read about different markets from where we buy goods. हमने अलग-अलग मार्केट्स के बारे में रीड किया जहाँ से हम गुड्स खरीदते हैं। From where do you think shop owners procure these goods? तो आपको क्या लगता है कि जो शॉप ओनर्स हैं उनको ये गुड्स कहाँ से मिलती है? गुड्स प्रोड्यूस की जाती है फैक्ट्रीज में या फिर फार्म्स में या फिर घरों पर लोग बनाते हैं। However we don't buy directly from the factory और the farm. हम फैक्ट्री में चीज़ें खरीदने नहीं जाते या फिर फार्मर ने अगर कोई चीज़ उगाई है फार्म पर नहीं जाते, ना ही जो प्रोड्यूसर है वो इंटरेस्टेड होंगे इतनी स्मॉल क्वांटिटी में गुड्स आपको सेल करने में, जैसे कि वन किलो आपको वेजिटेबल चाहिए या फिर एक प्लास्टिक मग चाहिए। The people in between the producer and the final consumer are the traders. तो चीज़ें यहाँ पर प्रोड्यूस की गई, उसके बाद फाइनल जो बायर्स हैं, हम हैं, कंज्यूमर्स हैं, यहाँ तक जो चीज़ पहुंची है बीच में बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं जिनको हम बोलते हैं traders. The wholesale trader first buys goods in large quantities. अभी ट्रेडर भी दो टाइप के होते हैं, होलसेल ट्रेडर होता है जो बहुत ज़्यादा बड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूसर से गुड्स को खरीदता है। For example the vegetable wholesale trader will not buy few kilos of vegetable. कुछ किलो वेजिटेबल्स वो नहीं खरीदेगा, वो खरीदेगा लार्ज लॉट्स में, 25 टू 100 किलोज एक ही बार में वेजिटेबल्स ले लेगा। Then, uh, these will then be sold to other traders. उसके बाद वो उनको कम क्वांटिटी में, मान लीजिए उसने 100 केजीज ले ली है, 25 केजी 25 चार अलग-अलग ट्रेडर्स को बेच देगा और फिर वो जाके उनको कंज्यूमर्स को बेचेंगे, बायर्स को बेचेंगे। In these markets buying and selling takes place between traders. कुछ मार्केट्स ऐसी भी है जहाँ पर बेचने वाले और जो बायर्स हैं वो खरीदने वाले नहीं होते, ट्रेडर्स आपस में खरीदते बेचते हैं चीज़ें। It is through these links of traders. Traders का ये जो लिंक है इससे ही गुड्स दूर दूर तक जाती है, फार अवे प्लेसेस को ट्रैवल करती है। The traders who finally sell this to consumer is the retailer. और फाइनली जो कंज्यूमर को गुड्स बेचता है उसे हम बोलते हैं रिटेलर। तो दो टाइप के ट्रेडर्स हमने देखे, एक होलसेलर जो कि खरीदेगा, जो, अ, प्रोड्यूसर है उससे, फैक्ट्री से लेगा, फार्म से लेगा, घरों में जो चीज़ बना रहे हैं वहाँ से लेगा, और ये लेता है लार्ज क्वांटिटीज़ में। उसके बाद ये कुछ रिटेलर्स को बेच, कुछ और दूसरे ट्रेडर्स को बेचेगा, और फाइनली वो ट्रेडर जो कि कंज्यूमर को गुड्स बेच रहा है, बायर्स को बेच रहा है, उसे हम कहते हैं retailer. This could be a trader in weekly market. वो जो रिटेलर है वो वीकली मार्केट का कोई ट्रेडर हो सकता है, कोई हॉकर हो सकता है जो फेरी लगाने आते हैं आपके नेबरहुड में जो बैठता हो, या फिर कोई शॉप हो सकती है शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में। अभी हम इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे with the help of following examples. कुछ एग्जाम्पल्स आपको गिवन है।
Every city has areas for wholesale market. हर शहर में होलसेल मार्केट की एक कुछ एरियाज होते हैं। ये वो जगह है जहाँ पर गुड्स सबसे पहले पहुँचती है और फिर सप्लाई की जाती है दूसरे ट्रेडर्स को। The road side hawker whom you read about earlier, जो रो-, रोड साइड पर जो हॉकर्स बैठते हैं, चीज़ें जो बेचते हैं, जिनके बारे में हमने पहले पढ़ा, would have purchase a large quantity of plastic item from a wholesale trader in the town. जहाँ से मान लीजिए आप प्लास्टिक का कोई मग खरीदने गए, उसके पास बहुत सारे मग्स थे, तो वो जो रोड साइड हॉकर है उसने ये चीज़ खरीदी होगी किसी होलसेल ट्रेडर से। He in turn might have bought these from another. हो सकता है ये जो होलसेल ट्रेडर है इसने वो किसी और बड़े, अ, होलसेल ट्रेडर से खरीदी हो, even bigger wholesale trader in the city. The city wholesale trader would have brought a large quantity of plastic item from the factory. अब वो जो बहुत बड़ा होलसेल ट्रेडर है, हो सकता है उसने फैक्ट्री से चीज़ें खरीदी, उनको स्टोर करके रखा हो गोडाउन्स में। सो इन this way, इस तरीके से a chain of markets is set up. Market की एक चेन बनती है जहाँ पर चीज़ें बनी है फैक्ट्रीज में, वहाँ से एक बहुत बड़ा होलसेलर उनको खरीदेगा। मान लीजिए उसने टेन थाउजेंड प्लास्टिक की चीज़ें खरीद ली, फिर वो दूसरे होलसेलर को बेचेगा। मान लीजिए इसने पांच होलसेलर्स को वो चीज़ें बेची टू थाउजेंड ईच, सबको दो हज़ार दे दी, फिर इन्होंने किसी रिटेलर को उनको बेचा, इस दो हज़ार वाले ने पाँच सौ पाँच सौ आइटम्स दिए किसी, अ, किन्हीं चार रिटेलर्स को, फिर जाके उन्होंने फाइनल अलग-अलग जगहों पर, कोई वीकली मार्केट में गया बेचने, कोई ऐसे हॉकर्स हैं जो रोड साइड पर बैठा हुआ है चीज़ें बेच रहा है, फिर ये फाइनली कंज्यूमर्स को मिले। ओके, तो ये एक चेन बनती है पूरी मार्केट की। जब हम चीज़ें खरीदते हैं, we may not be aware of the chain of markets through which these goods travel before they reach us. तो हम सोच भी नहीं सकते कि कितनी लंबी चेन से जो चीज़ आपके पास आई है वो कितनी लंबी चेन से पास हुई होगी, उससे पहले कितने लोगों ने उसको खरीदा बेचा होगा। अभी किस तरीके से होलसेलर वर्क करते हैं शहरों में, ये आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू बताया गया है। आफ्ताब का एग्जाम्पल है। Aftab is one of the wholesale trader in who purchase in bulk. Aftab एक होलसेल ट्रेडर है जो कि बल्क में चीज़ें खरीदता है, बहुत, अ, ज़्यादा क्वांटिटी में। उसका बिजनेस स्टार्ट होता है सुबह दो बजे, जबकि वेजिटेबल्स मार्केट में आती है। ये वो टाइम है जब वेजिटेबल मार्केट या फिर मंडी में बजिंग स्टार्ट हो जाती है, लोगों का आना जाना शुरू हो जाता है सुबह दो बजे। जब vegetable, uh, the vegetables come in, vegetable किस में आती है? ट्रक्स में, मेटाडोर्स में, ट्रैक्टर ट्रॉलीज में, फार्म से किसान लेकर आते हैं, पास के या फिर दूर के। Soon the process of auction begins. उसके बाद ऑक्शन का प्रोसेस स्टार्ट होता है कि कौन कितने रुपए देगा। Aftab participate in this auction. इस ऑक्शन में आफ्ताब भी पार्टिसिपेट करता है और डिसाइड करता है कि क्या उसको खरीदना है। आज फॉर एग्जाम्पल उसने खरीदे हैं पाँच क्विंटल कॉलीफ्लावर। क्विंटल में हंड्रेड केजीज होते हैं, मतलब पाँच सौ किलो उसने गोभी खरीद ली, टेन क्विंटल ऑफ अनियंस, एक हज़ार किलो उसने अनियंस ले लिए। He has a shop in the market. Market में उसकी एक शॉप है जहाँ पर वो इनको स्टोर करके रखेगा जो चीज़ें उसने खरीदी है। उसके बाद वो इनको हॉकर्स और शॉपकीपर्स को बेचेगा, जो दुकानें हैं, जो सब्जियां बेचते हैं या फिर हॉकर्स जो फेरी लगाते हैं उनको बेचेगा ये सब्जियां। Who start coming to the market. अब ये लोग मार्केट में आना स्टार्ट होते हैं सुबह छः बजे। छः बजे वो वहाँ से सब्जियां खरीदेंगे, उसके बाद वो आप लोगों तक आएंगे, पूरा दिन घूमते रहेंगे या फिर आप जाएंगे मार्केट में खरीदने के लिए।
They have to organize their purchase so that they can start their shop for the day around ten in the morning. Around लगभग दस बजे ये जो बाकी हॉकर्स हैं, शॉपकीपर्स हैं, ये अपनी दुकान लगाना शुरू कर देते हैं जहाँ से जाके बायर्स चीज़ें खरीदते हैं। ओके, नेक्स्ट टॉपिक है मार्केट एवरीवेयर। मार्केट्स हर जगह है। So far we have seen different market place where people buy and sell a variety of goods and services. अभी तक हमने उन मार्केट प्लेसेस को देखा जहाँ पर लोग चीज़ें बेचते हैं, खरीदते हैं। All these markets are in specific locality. ये मार्केट कुछ स्पेसिफिक लोकेलिटी में होती है और एक पर्टिकुलर मैनर में पर्टिकुलर टाइम पर वर्क करती है। अभी it is not always necessary that one has to go to the market to purchase goods. ज़रूरी नहीं है कि चीज़ें खरीदने के लिए अभी आपको मार्केट ही जाना पड़े। आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ों का अपने फ़ोन से, and these days through the internet, internet के थ्रू, और गुड्स आपके घर पर ही आपको डिलीवर हो जाएगी। क्लिनिक्स में, नर्सिंग होम्स में आपने देखा होगा, कभी नोटिस किया होगा कि सेल रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं जो डॉक्टर्स के लिए वेट कर रहे होते हैं अपनी मेडिसिन को बेचने के लिए। सच पर्सन, ये भी वो लोग हैं जो कि सेलिंग के प्रोसेस में इन्वॉल्व है। अभी ये जो बाइंग और सेलिंग है takes place in different ways, ये अलग-अलग तरीकों से होती है। ज़रूरी नहीं कि सभी चीज़ों की मार्केट ही हो, वहीं पर जाके आपको चीज़ें लेनी हो या फिर कोई बेचने ही आपके यहाँ पर आए। Not necessarily through shops in the market. ज़रूरी नहीं है कि सेलिंग और परचेजिंग मार्केट में शॉप्स के थ्रू ही होती हो। The markets that we looked at above are the ones that we recognise easily. ऊपर जो हमने मार्केट देखी इनको हम आसानी से पहचान सकते हैं, डेली लाइफ में भी देखते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी मार्केट है जिनके बारे में हम अवेयर ही नहीं है। This is because a large number of goods are bought and sold that we don't use directly, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें यहाँ पर बेची और खरीदी जाती है जिनको हम डायरेक्टली यूज़ नहीं करते। जैसे कि एक एग्जाम्पल आपको दिया हुआ है, एक फार्मर यूज़ करता है फर्टिलाइजर्स को क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए, जो कि आप स्पेशल शॉप से लेते हैं शहरों में। They in turn get them from factories, और उन्होंने वो ली है फैक्ट्रीज से। एक कार आपने ली, अ कार फैक्ट्री परचेज, वो इंजन खरीदती है, गियर्स खरीदती है, petrol tanks, axles, wheel etcetera अलग अलग फैक्ट्रीज से। We don't usually see all these buying and selling. अभी हमने कभी ये, हम कभी अलग अलग ये चीज़ें नहीं खरीदते, हम फाइनल प्रोडक्ट लेते हैं। फाइनली आप कार लेंगे, उसमें डिफरेंट पार्ट्स जो लगे हुए हैं वो जो कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसने खरीदे होंगे उससे पहले। The car in the showroom, the story is similar to any other good. दूसरे भी गुड्स पर ये एप्लीकेबल है, उसके डिफरेंट पार्ट्स कभी खरीदे गए होंगे, बेचे गए होंगे, हमने फाइनली वो जो फाइनल प्रोडक्ट है बन के जो आई है वो ली है। Markets and equality. In this chapter we have looked at shop owners in a weekly market and those in a shopping complex. Chapter में हमने देखा वीकली मार्केट के जो ओनर्स होते हैं, उसके बाद शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के, के जो ओनर्स हैं वो बहुत ही डिफरेंट है एक दूसरे से। एक का जो One is a small trader, एक छोटा सा ट्रेडर है जिसके पास बहुत कम मनी है, एक छोटी सी दुकान वो चलाता है, जबकि दूसरा अगर हम शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के ओनर की बात करें, बहुत ज़्यादा पैसा वो खर्च करता है अपनी शॉप को सेटअप करने में, और जो ये मनी अर्न करते हैं, जो अमाउंट अर्न करते हैं, वो भी बहुत अनईक्वल है। जो वीकली मार्केट का ट्रेडर है वो बहुत कम पैसे कमाता है अगर हम कंपेयर करें, जो रेगुलर शॉप ओनर्स हैं शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के, उनका प्रॉफिट कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है। इसी तरीके से बायर्स भी डिफरेंट होते हैं। देर आर मेनी, बहुत सारे ऐसे बायर्स हैं जो कि एब-, एबल नहीं है, अफोर्ड नहीं कर पाते चीपेस्ट गुड्स को भी खरीदना, बहुत सस्ती जो चीज़ें हैं उनको भी वो नहीं खरीद पाते। कुछ ऐसे भी है जो कि शॉपिंग मॉल से, अ, चीज़ों को खरीदते हैं। Thus whether we can be buyers और sellers in different markets depends among other things on the money that we have. तो हम चाहे बायर्स हो सेलर्स हो, हम कहाँ पर चीज़ें बेचेंगे, कहाँ से चीज़ें खरीदेंगे, ये डिपेंड करता है कि कितना पैसा हमारे पास है। उसके बाद हमने ये भी एक्सप्लेन किया कि चेन ऑफ मार्केट क्या है, किस तरीके से एक पूरी चेन को पार करके चीज़ें हम तक पहुंचती है। It is दो it is through it is through this chain that what is produced in one place reaches people everywhere. ये चेन ही है कि चीज़ एक जगह पर जहाँ पर बनी है उससे वो हर जगह पर पहुँच रही है। व्हेन थिंग्स आर सोल्ड, जब चीज़ें बेची जाती है, इट एनकरेज प्रोडक्शन, और चीज़ों का प्रोडक्शन होता है, न्यू अपॉर्चुनिटीज़ डेवलप होती है, क्रिएट होती है लोगों के लिए, जहाँ पर लोगों, लोग अर्न करते हैं। However do not do they offer equal opportunities, लेकिन क्या इसमें सभी लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है? ये हम समझने की कोशिश करेंगे एक स्टोरी के थ्रू, शर्ट की एक स्टोरी जिसको हम नेक्स्ट चैप्टर में रीड करेंगे। ओके, सो ये कुछ टर्म्स हमने सीखी, weekly market, mall, wholesale, chain of markets. Weekly market ये डेली मार्केट्स नहीं है, बट ये आपको किसी पर्टिकुलर प्लेस पर, पर मिलेगी वीक के किसी पर्टिकुलर दिन में, एक या दो दिन। ये मार्केट अक्सर इनमें सभी तरीके की चीज़ें मिलती है जिनकी ज़रूरत हाउस होल्ड्स में होती है, चाहे वो वेजिटेबल्स हो, वेजिटेबल्स से लेकर क्लोथ्स और यूटेंसिल्स तक। मॉल इनक्लोज्ड शॉपिंग स्पेस होता है जिसमें जो लार्ज बिल्डिंग के अंदर होता है, बहुत सारे इसमें फ्लोर्स होते हैं, उसमें शॉप्स होती है, रेस्टोरेंट्स होते हैं, कई बार सिनेमा थिएटर्स भी होते हैं। शॉप्स जो हैं वो ब्रांडेड चीज़ें जनरली बेचती है। होलसेल, होलसेलर किस, होलसेल किसको बोलते हैं? इसका मतलब है buying and selling in large quantities, बहुत ज़्यादा अमाउंट में, बल्क में चीज़ों को खरीदना या बेचना। ज़्यादातर जो प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, फ्लावर्स, इनकी अपनी अलग होलसेल मार्केट होती है। चेन ऑफ मार्केट का क्या मतलब है? एक पूरी सीरीज मार्केट्स की जो आपस में इंटरलिंक्ड है, जिनसे कि प्रोडक्ट पास होते हैं एक मार्केट से दूसरी मार्केट तक, प्रोड्यूसर से लेकर वो फाइनल कंज्यूमर तक पहुंचते हैं। Okay, so that's all students, इसी के साथ चैप्टर ओवर होता है। फुली कॉन्सेप्ट सभी आपको क्लियर होंगे। Thank you so much for watching.